हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ electric kettle में चाय की रेसिपी। इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएंगी, डूज एंड डोंट्स मिल जाएंगे। electric kettle में चाय बनाते वक्त क्या-क्या चीज़ को आपको ध्यान में रखना है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देख मिल जाएंगी। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। तो मेरे पास जो केटल है दोस्तों वो है electric kettle Impex कंपनी की। अगर आपको चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं और बाय कर सकते हैं। लगभग जो सारे केटल रहते हैं वो एक जैसे ही होते हैं और उनकी फंक्शनिंग भी एक जैसी ही होती है। तो नीचे में एक प्लेट दिया गया है, इसके ऊपर हम इसे प्लेस कर देंगे और केटल को आपको ओपन करते वक्त ऊपर की तरफ इस तरीके से प्रेस करके फिर इसको खोलना है। और इसका जो माउथ है वो काफ़ी ब्रॉड है, जिससे कि आप आसानी से क्लीनिंग वगैरह भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, हाथ वाथ पे लगेगा नहीं। चलिए चाय बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे दूध लिया है, तो मैं यहाँ पे दो कप चाय बनाने वाली हूँ, तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे दूध ले लिया है। दूध को तो सबसे पहले उबाल आने देंगे। मेन स्विच को हम ऑन कर देंगे। मेन स्विच को जैसे ही ऑन करते हैं और एक बटन दिया गया है हैंडल के ऊपर, उसको हम प्रेस कर देंगे, ऑन कर देंगे और जैसे ही ऑन करते हैं एक लाइट यहाँ पे जल जाती है और इसका जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है। एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि आपको जो है दूध या चाय बनाते वक्त इसका जो ढक्कन है उसको खोल दे, उसको बंद नहीं रखना है, क्योंकि इसका प्रोसेस बहुत ही सेकंड्स में ये गर्म हो जाता है, उबल जाता है और वो बाहर गिर जाएगा, क्योंकि इसमें ऑटोमेटिक फंक्शन नहीं है तो ये बाहर गिर जाएगा। इसीलिए इसको आपको ढक्कन को हमेशा खोल के ही बनाना है, खोल के ही इसको बॉईल भी करना है। बस सात आठ सेकंड में ही दूध उबलना शुरू हो जाएगा। नॉर्मली जब हम चूल्हे पे दूध गर्म करते हैं या उबालते हैं तो समय लगता है, चाय बनाते हैं तो समय लगता है, लेकिन इसमें समय नहीं लगता है, कुछ सेकंड्स में ही बन जाता है। जैसे आप पिकनिक वगैरह में जा रहे हैं फैमिली के साथ में, कहीं होटल वगैरह में रुकने वाले हैं तो कई होटल्स में तो ये दिया जाता है, कई होटल्स में नहीं दिया जाता है, तो आप इसको कैरी कर सकते हैं साथ में। पिकनिक वगैरह में आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं। दूध उबल गया है, देखिए ऊपर आ रहा है, जैसे ही ऊपर आ रहा है मैंने यहाँ पे बटन बंद कर दिया। चाय बनाने के लिए हम इसमें चीनी डाल देंगे। दूध तो उबल गया है, जितनी रिक्वायर्ड चीनी है मैं यहाँ पे दो चम्मच चीनी डाल रही हूँ दो कप चाय के लिए। आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और डेढ़ छोटे चम्मच मैं यहाँ पे चाय पत्ती डाल दिया मैंने। अब ध्यान रखिए यहाँ पे आपको ढक्कन नहीं लगाना है, मैं बहुत ही सिंपल सी चाय आपको बना के बता रही हूँ। आप चाहें तो मसाले वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, चाय मसाला वगैरह। जो हैंडल पे दिया गया बटन है उसको मैंने ऑन कर दिया और चाय बनना यहाँ पे शुरू हो गई है। अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए भी आप ये जो है घर पे रख सकते हैं। बार-बार दूध उनको लगता है तो इस तरीके से आप फट से गर्म करके उनको दे सकते हैं। जैसे मैंने बोला आपको सेकंड्स में ये जो है गर्म कर देता है। देखिए उबलना शुरू हो गई हमारी चाय।
और जैसे ही चाय उबलना शुरू हो जाती है, उबलने लगती है, तो आपको बटन बंद कर देना है ताकि चाय बाहर ना गिरे। जैसे हम चाय चूल्हे पे बनाते हैं ना, गैस स्टोव पे चाय उबलने लगती है तो स्लो कर देते हैं, उसके बाद वापस इसको फास्ट कर देते हैं, तो सेम उस वही प्रोसेस आपको इसमें फ़ॉलो करना है। तो जैसे ही चाय उबलने लगेगी बटन को हम बंद कर देंगे। चाय जब नीचे चलेगी वापस से हम बटन को ऑन करेंगे, वापस इसको उबालेंगे। तो इसी तरीके से आपको फॉलो करके चाय को बनानी है। इसमें इसमें और भी चीज़ें बनाई जा सकती है, आपको चाहिए तो मैं वीडियो लेके आती रहूँगी इसके ऊपर। देखिए चाय उबलने लग गई है, बटन को ऑफ़ कर दिया मैंने। ऑफ़ करने के बाद में ये शांत हो जाता है, इस तरीके से नीचे चला जाता है। फिर से ये उबलने लग गया, अब फिर से बटन को मैंने ऑफ़ कर दिया। एक और चीज़ आपको बता दूँ, आपको ये पोर्शन को हाथ नहीं लगाना है क्योंकि ये पोर्शन जो है वो गर्म रहता है, लेकिन इसका हैंडल जो है वो गर्म नहीं होता, तो हैंडल को आप हाथ लगा सकते हैं बटन को स्विच ऑफ और ऑन करने के लिए। और बच्चों से इस केटल को दूर ही रखें। दोस्तों मैं ज़रूर रेकमेंड करूँगी, हर घर में एक केटल होना ही चाहिए, इससे आपका काम बहुत आसान हो जाता है। अगर आप बॉइल्ड पानी पीते हो, गर्म पानी पीने की आपको आदत है, या बुज़ुर्ग होते हैं घरों में उनको गर्म पानी पीने की आदत होती है, तो आप बहुत ही जल्दी इसमें गर्म पानी कर सकते हैं। इसमें पानी भी पाँच दस सेकंड में ही गर्म हो जाता है बहुत अच्छी तरीके से। बॉइल्ड पानी पीने की आपको आदत है तो भी आप इसमें कर सकते हैं। तो ये जो हमारी चाय है पक के बिल्कुल तैयार हो गई है। अब हम बटन को ऑफ़ कर देंगे, मेन स्विच को ऑफ़ कर देंगे। मैंने यहाँ पे बटन और मेन स्विच दोनों ही ऑफ़ कर दिया है। चलिए अब चाय को हम सर्व कर लेते हैं। तो इसे छान के मैं सर्व कर लेती हूँ। अगर आप हॉस्टल वगैरह में भी रहते हैं, बैचलर है, तो भी आपके लिए बहुत ही काम की चीज़ है। हॉस्टल में क्योंकि गैस स्टोव वगैरह नहीं होता है तो आप केटल इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दूध गर्म करने के लिए। कभी दूध पीने का मन किया, कभी चाय पीने का मन किया, तो ये बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों, और बहुत ही कम प्राइस में आपको मिल जाती है। इसकी प्राइस चेक करनी है, इसकी डिटेल चेक करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और इसे बाय कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो शेयर करने का मेरा एक ही मकसद था कि केटल के जो भी डूज़ एंड डोंट्स हैं आपके साथ में मैं शेयर करूँ। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना रखें ध्यान, अपनी फैमिली का ध्यान रखें, बाहर ना निकले, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।